नमस्कार दोस्तों, मैं सपना मुकेश्ट, देशी ढाबा में आप सभी का स्वागत करते हूँ आज हम मख्षन बनाना सीखेंगे, वो भी बिल्कुल बिना पानी यूज किये हुए पानी हम इसमें बिल्कुल काम में नहीं लेंगे, चले देख लेते हैं इसे हमें कैसे बनाना है सबसे पहले हमने फ्रेजर में आठ दिन करीब की मलाई थी, उसको निकाल लिया है बहार, दो-तीन घंटे पहले देखिए, यह साफ्ट हो गई बिल्कुल अब इसे हम दूसरे बरतन में ट्रांसपर कर देंगे, दोस्तो यदि आपने मेरे चैनल को सब्क्राइब्स कर दिया तो दिल से बहुत-बहुत धन्दबार, यदि नहीं किया तो प्लीज सब्क्राइब्स करके बेल आइकन में दवा दें, वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, बहुत काम की वीडियो ही, अब हम क्या करेंगे दही ले लेगे, हमने दो बड़े चमच दही ले ले लिये, थोड़ा सा खटा दही लेना है, अब इसे हम अच्छी तर ऐसे इसमें मिला देंगे, करीब 2 मिट तक हम इसको फैट लेगे, और अच्छ पर मतारी नहीं चलेगा आपका अन्य काम करते करते क्ब बन कर तेयार भिए ज़िए बबिसे हाँ दो से तीन घंटे के लिए ठका का कर देने बाद हम मख्षन के आंगे के प्रोसेस में चलती हैं इसे अब हम दही डालने के बाद दो घंटे बाद इसे फिर फैटना शुरू कर रहे हैं और करीब एक से दो मेठा में से अच्छे तरह से फैटेंगे दोस्तों जह हम मलाई इखटी करते हैं घी और मख्षन बनाने के लिए तो हमें क्या करना चाहिए जब भी हम मलाई दूस से निकालते हैं तो जो छेद वाली जारी आती है मलाई हमें उससे निकालना चाहिए और दूस जितना बन सके उतना हमें नितरा देना चाहिए यह टीप्स सभी के लिए बहुत खास हैं क्योंकि जब हम मलाई श्टोर करते ह साथ में दूद भी बरावर से स्टोर हो जाता है। जब हम साथ आठ दिन की मलाई देखते लिटाब बहुत सारी मलाई है यारे तो जब हम मक्खन और घी बनाते हैं तो जाब बाओ बनाने की परकेरिया में दूद जब सेपरेट अलग होता है और विलकुश जड़ा सा मक्खन बसता है और घी भी और कम निकलता है घी के साथ आतो मावा भी निकल जाता है तो जो मावा निकलता है ना बोह तो लोग सारी श्टोर करी हुई दिखती है किंतु मख्छन और घी भौत कमात्रम निकल तो दिश्वास का आप लोग बिसेज ध्यान रखें चलिए अब हम दो मिनिट फैटने के बाद इसमें बरप मिला लेते हैं कुछ पीस देखें मक्खन बनना शुरू हो गया है दूद अलग दिख रहा है अब बरप मिलाएंगे न हम तो बहुत जल्ली मक्खन बनकर तयार हो जाए करीब 6-7 पीस हमने बरप की टुक्रे डाल दिया वह देखिए देखते ही देखते एकदम मक्खन सेपरेट होने लगा है और बहुत फटा फट बन जाता है ना इसमें हमने मिक्सी का यूज किया ना मथानी का यूज किया तो दोस्तों यदि आदि आपको मक्खन से घी कैसे घी बनाना है यदि आपको यह जानना है तो मैंने एक वीडियो इसमें डाली इसी चैनल में आप वो जाकर देख लीजी तो यदि आपको मक्खन यूज नहीं करना डारेक्ट घी बनाना है तो आप वो घी बनाना भी देख लीजी देखिए दोस्तों बरप डालने की बाल द देखते देखते कितना अच्छा मखन तैयार हो रहा है अभी आपको यह थोड़ा सा कडाङपन में लग रहा हो क्योंकि भरब की heart निकलमखन हो जाएगी स्टो मखन एकदम सर थे यहां देख समय में पूरमखन बनकर तैयार हो गया और में पाने का बिल्कुल भी योज नहीं किया और आपने भी देखा होगा लगभग जितनी मलाई थी उतना ही मक्खन बनकर तयार हुगा बहुत ही कम देखिए जितने साइज बारब के टुकड़े ला ले थे उतना ही दूद निकला है इससे ज्यादा निकला भी नहीं होगा क्योंकि मैं जो मलाई लेती आपको पहले बताई दिया कि मलाई मलाई श्टोर करते हूं मथा नहीं करते हो चली अप हम मखन अच्छी तरह से बनकर तयार हो गया है इसे अब हम निकाल लेते हैं मलाई में हमने दही मिलाया था इसलिए अब जी मठा बन गया है अब इसको हम कड़ी वगएरा बनाने में काम ले लेंगे या फेर जैसा भी मर्जी आएगा वैसे भी पी सकते हैं जीरा और नमक काला नमक डाल का भी पी सकते हैं आई अब हमक्षन को पानी से अच्छी तरह धो लेते हैं जिसमें एश्टर जितना भी मठा रहेगा वो भी निकल जाएगा और दोस्तों एदि आपको घी बनाना है तो अब जी मठा आप अलग करके इसी बर्दन में घी बना लेजिए और ये अच्छा मक्षन बनकर देयार हो दोस्तों एक बढ़िया वीडियो हमने आपको बना कर दी है आप इसको जरूर ट्राय करें और मक्षन बनाए और मक्षन से घी बनाए और जो हमने आपको टिप्स बताई है उस टिप्स को जरूर फालो करें आपको बढ़िया मक्षन और घी बन कर तेयार होगा वीडियो फिर मिलते हैं नमस्कार दोस्तों परणाम